Rajasthan में एकल पट्टों से संबंधित प्रकरण को निष्पक्ष जांच के लिए राज्य सरकार ने समिति का गठन किया है। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma के निर्देश पर पूर्व न्यायाधीश आर एस राठौड़ की अध्यक्षता में इस समिति का गठन किया गया और गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव एवं वरिष्ठ नगरीय विकास एवं आवासन विभाग के प्रमुख शासन सचिव इस समिति के सदस्य होंगे। एकल पट्टा प्रकरण की जांच के समिति गठित किए जाने के पूर्ववर्ती गहलोत सरकार में यूडीएच मंत्री रहे Shanti Dhariwal और उनकी पुरानी टीम की मुश्किलें जो हैं अब बढ़ सकती हैं। उल्लेखनीय है कि पूर्ववर्ती सरकार के कार्यकाल में एकल पट्टा प्रकरण में हुई अनियमितताओं पर न्यायालय से जो है प्रकरण वापस लेने के लिए कमेटी गठित की गई थी, लेकिन कमेटी में तत्कालीन यूडीएच मंत्री के कार्यकाल कार्यालय से जो है संबंधित अधिकारियों को शामिल किया गया था और इससे उक्त कमेटी की निष्पक्षता पर भी सवाल उठे थे। अब पूर्व न्यायाधीश आर एस राठौड़ की अध्यक्षता में नवगठित समिति एकल पट्टों से जुड़े प्रकरणों पर निष्पक्ष जो है कर राज्य सरकार को रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी। हालांकि बीते दिनों भजनलाल सरकार ने बहुचर्चित एकल पट्टा मामले में कांग्रेस विधायक Shanti Dhariwal और तीन अन्य अधिकारियों पर लगे आरोपों पर जो है क्लीन चिट दे दी थी। सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट में पेश किए गए जवाब में बताया गया कि 10 साल पहले के एकल पट्टा मामले में कोई प्रकरण नहीं बनता है। एकल पट्टा मामले में नियमों की जो है पूरी पालना हुई थी, जिसे सरकार को किसी भी तरह का कोई जो है वित्तीय नुकसान भी नहीं हुआ था। लेकिन अब जो है इस मामले में फिर से जांच शुरू होने से Shanti Dhariwal की मुश्किलें बढ़ने जो है बताई जा रही हैं। अगर पूरे मामले की बात की जाए तो असल में ये पूरा मामला 29 जून 2011 का है, जब जयपुर विकास प्राधिकरण की ओर से शैलेंद्र गर्ग, जो कि गणपति कंस्ट्रक्शंस के प्रोपराइटर थे, एक के नाम से एकल पट्टा जारी किया गया था। परिवादी रामशरण सिंह ने 2013 में इसकी जो है शिकायत भ्रष्टाचार एसीबी में की थी और शिकायत के आधार पर गणपति कंस्ट्रक्शन प्रोपराइटर शैलेंद्र गर्ग और आपको बता दें कि तत्कालीन एसीएस जीएस संधू और डिप्टी सचिव निष्काम दिवाकर जोन उपायुक्त आपको बता दें ओकरमल सैनी और दो अन्य आरोपियों की जो है गिरफ्तारी हुई थी। एसीबी कोर्ट में इसके खिलाफ जो है चालान भी पेश हुआ था। विवाद बढ़ने पर जेडीए ने 25 मई 2013 को एकल पट्टा जो है निरस्त कर दिया। अब इस मामले में दिसंबर 2014 को तत्कालीन वसुंधरा सरकार के समय एसीबी ने मामला दर्ज किया था। तत्कालीन यूडीएच मंत्री Shanti Dhariwal से भी जो है पूछताछ की गई थी, लेकिन 2018 में Rajasthan में गहलोत सरकार के आते ही एसीबी ने तीन क्लोजर रिपोर्ट कोर्ट में पेश कर पूर्व आईएएस जेएस संधू और पूर्व आरएस निष्काम दिवाकर और ओंकारमल सैनी को क्लीन चिट दी थी। एसीबी की ओर से 19 जुलाई 2022 को तीसरा जो है क्लोजर रिपोर्ट पेश की गई थी। इसमें भी एसीबी में एकल पट्टा मामले में किसी भी तरह की अनियमितता नहीं मानते हुए कोर्ट से इन आरोपियों के खिलाफ जो दायर चार्जशीट थी उसको वापस लेने के लिए एप्लीकेशन लगाई गई थी, लेकिन देखिए कोर्ट ने इसे जो है खारिज कर दिया था। वहीं एसीबी की अपील पर 17 जनवरी की बात करें 2023 को हाई कोर्ट ने संधू, दिवाकर और सैनी के खिलाफ केस वापस लेने को सही माना था। इस दौरान परिवादी रामशरण सिंह की मृत्यु होने पर बेटे सुरेंद्र सिंह ने भी केस जो है वापस लेने के लिए सहमति जता दी और मामले में हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ आरटीआई एक्टिव एक्टिविस्ट अशोक पाठक की ओर से सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर हुई थी। इसे भ्रष्टाचार का केस मानते हुए कहा गया था कि केवल शिकायतकर्ता की सहमति के आधार पर ही इसे बंद नहीं किया जा सकता। बड़ी बात यह है कि लोकसभा चुनाव के बीच Rajasthan सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दायर एसएलपी में 22 अप्रैल को जवाब पेश किया, जिसने एकल पट्टा प्रकरण में कोई मामला नहीं बनने की बात की गई थी। लेकिन अब इस मामले की जांच के लिए एक नई कमेटी का गठन जो है कर दिया गया है।